जिला मंडी में करोना वाइरिस के चार नए मामले ने परशाशन और स्वास्ते बिभाग की परिशानी बढ़ा दिये उपायुक्त मंडी रिगवे ठाकों ने निमामलों को लेकर आयोजित पत्रकार वारता में बताया कि चार पॉजिटिव मरीजों में से एक महिला उना से वापिस अपने घर आई थी जबकि तीन अन्य मरीजों की कोई भी ट्रैवल हिस्ट्री सामने नहीं आई है जो उना से महिला आई थी वो गोहर उपमंडल की रहने वाली है ये महिला बीते बारा दिन से होम कौरिंटाइन में थी वहीं थुनाग उपमंडल के युवक बल उपमंडल के बुजर्ग महिला और सदर उपमंडल के बुजर्ग की कोई ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है उन्होंने का कि दो लोग जोनल अस्पताल मंडी की फ्ल्यू ओपडी में जाँच करवाने आए थे जिनके सेंपल लिये गए थे जबकि गोहर वाली महिला की तबीत खराव होने के कारण उसे घर जाकर उसका सेंपल लिया गया था बलवाली महिला मेडिकल कॉलेज नेर चौक में उपचारा दीन थी जहां से उसका सेंपल लिया गया उपएउग ने बताया कि ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि इन संक्रमित व्यक्तियों के परिवार में से किसी को करोना हो सकता है जिसके चलते परिवार के सभी सदस्यों के सेंपल लेकर उन्हें जाज के लिए भी भेजा गया है उपायुक्त रिगवे ठाकों ने कहा कि ये पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि इन लोगों में करोना वाइरस कैसे आया और जल्द ही इसका पता भी लगा लिया जाएगा जो लोग करोना पॉल्द पाये गए हैं उनके घर से तीन किलोमेटर के दायरे को कंटेनमेंट जोन गोशित किया गया है इससे पूरी तरह भी सील कर दिया गया है बालूप मंडल की महिला पहले से बिमारती इससे जिला के दो निजी अस्पतालों में भी उपचार करवाया है इसलिए इन निजी अस्पतालों की OPD को भी फिलहाल बंद कर दिया गया है उन्हेंने बताया कि पूरे अस्पताल को सैनिटाइल किया जा रहा है वहीं अस्पताल में जिन जिन लोगों से उसका संपर्ग था उनकी भी पूश्टाज शुरू कर दी गई है जिला मंडी में पिछले कल 20 में को हमारे पास जो कैस्टिंग है उसके रिकोर्ट के अनुसार चार लोग यहां पर पॉसिटिव आई थे इस चार लोग हमरे चार अलग उपंडल से संबल गे थे हैं एक उपंडल नाग से एक गोहर से एक बल से और एक सदर से छारो में इसके प्लू पिडी मैं उपंडल है उसमें इनके स्यम्टम्स थे और यह दो लोग寨े अच्टिंगल ठाल्टिंग आया थे बहार से आई थी, तो ताकिदे सहुन को अटांगी थी, तो उसके भी भुखार वगरे इस तरह से स्म्टम से पहुंग किया था, तो उसके धर पे जाके उसका सैंपल किया था, और जो चौर्थी लेडी जो बल से है, ये पहले ही नेवस आप मेडिकल गॉलिजम एडमिट थी, तो उनका भी महाबट जैसे एडमिट थे, तो महाबट भी उनका सैंपल उठाएगा, तो इस चार सैंपल थे हमारे कुछ लेकल पॉजिटिव हाएं थे हैं, इस सैंपल के बाद जो हमारे स्टेंडर्ड प्रोसिजर है, वो हमने कर लिया है, जिस में की जिस एलिया से और जो डिफाइंड बाउन्टरी से उसके अनुसार इंको इडिया स्टेंडर्ड की है, सभी की प्राइमरी कॉंटक लिस्टिंग हमने की है, जिसमें एवरेज भर रेक्टी के 10 एक कॉंटक्स है, जिसमें की फैमिली मेंबर हैं और बाकी लोग हैं, तो उन सब के आज कल में जिसमें के आज को फोड़े देरे बाद सेंपल्स के इस सिनारियों में, क्योंकि इन में से जो जो हैं की बहुत जादा ट्रैवल की इनिस्टिव अमें तब पता नहीं चलिए, इसलिए इनकी हम सेंपल्स पहए पिक अप करें क्योंकि अन्देशा ये लगाए जारा है कि शा इसमें ने कहा कि जो गोहर की एक लेडी आय थी वो जो हमें प्रादमिक सुचना मेली है वो उना से आय थी उसको भी यहां पर आके बाराइक दिल हो रहे थी और वो क्योंकि पहली हम ने रखा था कि जो उना और कुछ एलिया से लोग आएंगे उनको हम कॉर्टाइम में जालू है जिसमें की पतागाने कुछिश कर रहे कि कहीं से उनका कॉंटैक्ट वा हो जहां एक युवक की बात है जो तुनाव पंडल से है इसके ट्रैवल हिस्ट्री है पर यह पुलू जिला से आये है और वो काफी पहले आये है जब एक महिना गेड़ महिना उनको हो गया ह जालू है और बाकिल जांकाड़ी हम ले रहे है कि इनका इनका कॉंटैक्क कहां किसे हुआ है क्या हुआ हुआ है और हमारे लिए जो में फोकस है वो जैसे स्टैंडर्ड प्रोसिजर भी होलता है कि जो पॉजिटिव लोग आएंगे उन पॉजिटिव लोग के जितने जो प्रैमरी कॉंटाइक्स से वहां में ट्रेस किये हैं, हमारी टीम्स और डीटेल कॉंटैक्स बेसी में जाएगी और बाकी वहां कॉंटाइक्स होंगे तो उसके में नाइन लिस्टिंग करके उनके सैंपल्स आने वाले दिनों के लिए साथ ही साथ जो पुरा कंटेनमेंट जोन होगा वहां पर हमारा एक्टिव सर्वेलन्स होगा जिसके हमारी सर्वेलन्स टीम्स हर पंचाइक में हर बॉर्ड लेवल पे घरगार जाके हर व्यक्ति से पूछेंगे कि जो पॉजिटिव एक्टिया उसके साथ किसी का किछले पंदरा दिनों में कोई कॉन्टैक्ट तो भी मोगा इस तरह की सुचना पूरी कंटेनमेंट जोन की जाएगी और उसमें अगर कोई सिम्टमाटिक है कोई और लक्षन दिखाता है कोरोना वायरस के तो उनकी सैंपल कि पूरी प्रक्रिया हमारे आने वाले के तीजा दिन में तीजाएगी और सैंपल्स की रिजर्ट आएंगी उसके आधार पर हम आगे की काववजी करते हैं